और अब अगली खबर jabalpur से। jabalpur की महारानी कही जाने वाली पड़ाव की दुर्गा उत्सव समिति नवीन महाकाली समिति jabalpur के द्वारा पिछले कई वर्षों से महाकाली की स्थापना jabalpur के पड़ाव क्षेत्र में की जा रही है, जहां समिति के द्वारा पूरे उत्साह से माता काली की स्थापना की जाती है, जिसको लेकर श्रद्धालुओं में भी एक विशेष उत्साह देखने को मिलता है। श्रद्धालु बड़ी संख्या में jabalpur की महारानी के दर्शन करने पड़ाव पहुंचते हैं, जहां नवीन महाकाली समिति के द्वारा पत्रकार वार्ता के माध्यम से जानकारी दी गई कि समिति के नाम से एक अन्य समिति फर्जी दस्तावेज के आधार पर बनाई गई है, जिसको लेकर समिति के द्वारा अधिकारियों से बात की गई है। वहीं समिति के द्वारा पत्रकार वार्ता के माध्यम से जिला प्रशासन एवं पुलिस से व्यापक सुरक्षा व्यवस्था आयोजन स्थल पर करने की मांग की गई है, जहां समिति के अध्यक्ष अखिल राज में बताया गया कि बड़ी संख्या में jabalpur की महारानी के दर्शन करने के लिए श्रद्धालु दूर दूर से आते हैं, जहां आयोजन स्थल पर बड़ी संख्या में भी पहुंचती हैं, जिसके कारण सुरक्षा व्यवस्था की दृष्टि से जिला प्रशासन एवं पुलिस से पर्याप्त सुरक्षा व्यवस्था आयोजन स्थल पर करने की मांग की जा रही है और पुलिस प्रशासन का सहयोग प्रतिवर्ष समिति को मिलता है। वहीं साठगांठ कर फर्जी समिति बनाने वालों के विरुद्ध कार्यवाही की मांग की गई है।
को विजय कुकरेजा। अशोक पाठक पिछले साल ही हमारी समिति के द्वारा निष्कासित किया गया। उसका कारण था कि वो लोगों के साथ बहुत दुर्व्यवहार करता था और पैसों की भी हेराफेरी करता था। लोगों को ना केवल प्रसाद प्रसाद तो बहुत दूर की, वो लोगों को दर्शन भी नहीं करने देता था। अगर मान लो माता के समीप या स्टेज पर कोई आ जाए तो वो अछूत है, उसको अछूत मानता था कि नहीं आप यहाँ नहीं चढ़ना, आप फलाने हो, आप ढिकाने हो, और मतलब किसी को भी वो माता के समीप नहीं आने देता था, क्योंकि वही बस एक पुजारी हैं, वही बस है, बाकी सारे लोग जितने हैं वो सब अछूत हैं, सब गिरे हुए हैं। बाकी अशोक पाठक, पिंकी पाठक और ये चंद्रा पांडे, इन लोग सभी लोग बस मतलब सबसे ऊंचे उसके हैं, बाकी सभी लोग हैं। और दूसरी बात यह है कि वो आ, महिलाओं को भी सही ढंग से नहीं देखता है। उनका लड़का स्पेशली अंश पाठक, वो बहुत ही ज़्यादा मतलब ये इसमें रहता है, लड़कीबाजी में रहता है और अश्लीलता अश्लीलता करता है, और जिसकी वजह से वो लड़के इकट्ठे करता है। और बहुत ज़्यादा अभी भी हमारे मोहल्ले में वो मतलब जेल काटने के आने के बाद भी वो अभी भी कम से कम दस से बीस लड़के इकट्ठे करता है और आ, मतलब उसको उसमें कोई बदलाव नहीं आया है। और उन लोगों को जो श्रेय देता है, श्रेय देती है वो है चंद्रा पांडे।
अभी क्या किया इन्होंने?
कि इन लोगों ने फर्जी समिति बनाई गई है जो कि बहुत ही गलत है, क्योंकि हमारे जो मतलब मेरे बड़े दादा हैं ससुर गणेश श्री गणेश राज जी, उन्होंने काली जी रखी थी। और ये जो बोल रही हैं चंद्रा पांडे जी, ये बोल रही हैं कि क्या बोलते हैं, इन्होंने इनको अध्यक्ष बनाया है, तो ये इनको अध्यक्ष कैसे बना सकते हैं, क्योंकि वो खुद ही समिति में कुछ नहीं है, उनको बिल्कुल उनके समिति से किसी भी प्रकार का कोई संबंध नहीं है, तो वो अध्यक्ष किस तरह बनाएंगे। अध्यक्ष इनको हमारे दादाजी ने बनाया है।
आपका नाम?
मेरा नाम सोनम राज।
जी भैया,
प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का मुख्य वजह है कि नवरात्रि दो दिनों बाद बैठकी है माता जी की, और जो इन्होंने फर्जी समिति बनाई है चंद्रा पांडे, अशोक पाठक, विजय कुकरेजा ने। अशोक पाठक वही है जिसके लड़के ने कुछ दिनों पूर्व जेल प्रहरी के वाहन जलाए थे और जेल से अभी जमानत पर आया है। तो ये बहुत आतंकवादी सरीके आपराधिक तत्व हैं और भूमाफिया हैं। ये पहले भी जेल जा चुके हैं चार सौ बीसी के अपराध में। तो ऐसे अपराधियों को इतनी प्रतिष्ठित माई की समिति का सदस्य या अध्यक्ष कैसे हम लोग स्वीकार कर लें? पहला तो पुलिस प्रशासन से भी हमारा ये सवाल है। दूसरा, हम लोगों ने माननीय न्यायालय के समक्ष भी केस रजिस्टर्ड करवाया है। तीसरी बात, ये सभी फर्जी हैं और हम लोग असली समिति हैं। मेरे ही पिताजी दादाजी ने काली जी रखना शुरू की थी और सभी क्षेत्रवासियों का हमें समर्थन प्राप्त है।
कौन सी समिति है
पिछले वर्ष भी ऐसे कुछ हुआ था, उसके बाद आपने थाने में शिकायत करी थी।
पिछले वर्ष मेरे ऊपर इन्हीं लोगों ने जानलेवा हमला कराने का प्रयास किया था और इस वर्ष इसी तारतम्य की नवरात्रि कार्यक्रम बिगड़ पाए। संजय अग्रवाल जी जो यहाँ बैठे हैं, इनकी बहू जो जेल प्रहरी हैं, उनका उनके वाहन जला दिए गए, लेकिन इस बार ये लोग पकड़ में आ गए और पुलिस ने इन्हें कार्रवाई करके जेल भेजा गया है।
भैया जी? कौन सी समिति है और उनका फर्जी बाड़ा करने का क्या मकसद है?
ये अपनी समिति का नाम है नवीन महाकाली समिति, जिसे लोग jabalpur की महारानी नाम से प्रतिष्ठित हैं और पड़ाव वाली काली जी नाम से प्रसिद्ध हैं। इनका मकसद ये है कि इसमें एक पूर्व में पंडा था अशोक पाठक, तो वो सोने चांदी की चोरी करता था। उसको हम लोगों ने सी सी टी वी फुटेज से पकड़ा और इस कारण से उसको समिति से निष्कासित कर दिया। तो वह रंजिश रखने लगा। उसमें इसका साथ चंद्रा पांडे और विजय कुकरेजा ने दिया कि अगर तुम पुनः आते हो तो पैसों में हिस्सा हमें भी देना, पूरी चढ़ोतरी तुम हमें देना और हम तुम्हें यहाँ का अध्यक्ष बनाएंगे और चढ़ोतरी अपन मिल बांट के खाएंगे। तो ये चंदे का पैसा खाने के लिए ये लोग लोगों की जान लेने पर उतारू हो गए हैं। मुझ पर भी हमला कराया है। अग्रवाल जी जो बैठे हैं, इनके घर पर भी तीन से चार घटनाएं ये लोग कर चुके हैं।
आपने इसकी शिकायत कहाँ कहाँ करी?
इसकी शिकायत सर मैंने थाना स्तर से लेकर एस पी साहब के स्तर तक हर जगह इनकी शिकायत की हुई है और न सिर्फ मैंने, इनकी विभिन्न थाना क्षेत्रों में भी बहुत सारे अलग अलग लोगों ने शिकायत की हुई है।
ठीक।
एडवोकेट अखिल कुमार राज, अध्यक्ष नवीन महाकाली समिति पड़ाव।